नहीं दोस्तों, वंदे मातरम। ब्रह्मास्त्र रिलीज हो गई। ब्रह्मास्त्र रिलीज हुई और लोगों ने इसके बारे में बातें करना भी शुरू कर दिया कि भैया ये क्या से क्या हो गया देखते देखते। दरअसल इस मूवी की जो कहानी है वो लोगों को पसंद नहीं आ रही। लोगों का कहना है कि भाई ब्रह्मास्त्र के नाम पर हमको एक ओछी सी छपरी निब्बा निब्बी की बालवीर वाली लव स्टोरी दिखाकर ऐसा लग रहा है कि किसी ने एक हमारा काट लिया है। और जाहिर सी बात है, आज के समय में जब टिकटों के रेट इतने महंगे हो चुके हैं और फिर लोगों को जब मूवी पसंद नहीं आती है तब तो फिर लोग यही कहेंगे कि भैया हमारा काट लिया है। लेकिन बात सिर्फ इतनी होती तो समझ में भी आती, लेकिन बात इतने पे रुकी नहीं, इसीलिए थोड़ी सी दिक्कतें बढ़ती जा रही हैं। अब ब्रह्मास्त्र को लेकर और क्या कुछ लोग कह रहे हैं, जरा जान लेते हैं इस वीडियो में। ब्रह्मास्त्र फिल्म सिनेमाघरों में रिलीज हो चुकी है। फिल्म के रिलीज होने से पहले बड़ी बड़ी बातें फिल्म को लेकर कही जा रही थी। ऐसा बताया जा रहा था कि ये एक बहुत बड़ी फिल्म है जिसमें उच्च स्तर के इफेक्ट्स, मतलब हाई विजुअल इफेक्ट्स डाले गए हैं, जिसकी कहानी अध्यात्म और भारतीय संस्कृति पर आधारित है। लेकिन आपको बता दें कि इस फिल्म में ऐसा कुछ भी नहीं है। कहीं भी फिल्म में ना ही अध्यात्म की बात है और ना ही विजुअल लेवल पर फिल्म उतनी शानदार है। फिल्म देखने पर साफ साफ लगता है कि फिल्म की जो कहानी आज से पहले बनी हुई थी, जिसका कि नाम ड्रैगन था, उसका विषय रूमी से जुड़ा हुआ था। फिल्म देखने के बाद फिल्म में नजर भी वही आता है। फिल्म को एक आध्यात्मिक कहानी कहने के बजाय Alia bhatt Ranbir Kapoor के लव स्टोरी के बीच में कहानी बताया जाता ठीक रहेगा। और यहाँ मैं आपको यही बताने वाला हूँ कि आखिर कैसे इस फिल्म के कारण लोगों को ठगा हुआ सा महसूस हो रहा है। आपको बता दूं कि जब इस फिल्म को लेकर प्रमोशन चल रहे थे तब काफ़ी कुछ फिल्म के बारे में बोला जा रहा था। दर्शकों से काफ़ी वादे भी किए जा रहे थे, बड़ी बड़ी बातें कही जा रही थी और ऐसा बोला जा रहा था कि फिल्म को दस साल में बनाया गया है। फिल्म में काफ़ी मेहनत लगी है, लेकिन वो मेहनत और काम कभी भी स्क्रीन पर दिखता नहीं। दस साल से बन रही फिल्म की कहानी में कुछ भी नहीं है। वहीं फिल्म में जो इफेक्ट्स का इस्तेमाल किया गया है वहाँ भी कुछ भी देखने को नहीं मिलता। और ऐसा सुनने में आ रहा है कि शायद कहानी हमें हल्की फुल्की देखने को मिले, लेकिन वीएफएक्स तो अच्छे होंगे, लेकिन यहाँ पर भी फिल्म आपको निराश ही करती है। इसके अलावा फिल्म में आलिया और रणबीर का सिर्फ प्यार देखने को मिलता है। आपको सिर्फ देखने को मिलता है कि आलिया भी प्यार का इजहार कर लेती है और रणबीर भी प्यार का इजहार कर लेते हैं। प्यार को भी इतने बेहुदा ढंग से दिखाया गया है कि लगता है कि इससे अच्छी पटकथा तो शायद कोई नया इंसान लिख देता, क्योंकि जिस तरह से प्यार को दिखाया गया है वो आपको जोड़ता नहीं है, बल्कि एक तरह से फिल्म पूरी आलिया और रणबीर पर ही केंद्रित रह जाती। उनके किरदार को आप भूल जाते हो और आलिया रणबीर की फिल्म को देखते रहते हो। फिल्म में उनकी एक्टिंग पूरी तरीके से काफ़ी बनावटी भी लगी। इसके अलावा इस फिल्म का नाम ब्रह्मास्त्र है, लेकिन इस फिल्म में प्यार के सिवा कुछ भी नहीं। प्यार पर कुछ भी संवाद नहीं है, जिसका हिस्सा Amitabh Bachchan भी बनते हैं, लेकिन उनके हिस्से के भी संवाद सिर्फ फीके ही नहीं बल्कि बेस्वादा भी हैं। फिल्म में सिर्फ प्यार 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 की ताकत को दिखाने की कोशिश करी गई। कहीं भी ब्रह्मास्त्र उसकी महत्ता का वर्णन नहीं किया गया है। आपको कुछ संवाद बताएंगे जिससे आपसे पता चलेगा कि फिल्म रूमी के बारे में कितनी मिलती जुलती है। जैसे कि प्यार से खूबसूरत दुनिया में कुछ भी नहीं है, प्यार से बड़ा कोई ब्रह्मास्त्र दुनिया में नहीं है। अब यहाँ पर राइटर और डायरेक्टर से ये सवाल बनता है कि भाई अगर प्यार ही सबसे ऊंचा था तो फिल्म का नाम ब्रह्मास्त्र क्यों रखा, प्यार रख देते, आप इस फिल्म का नाम ड्रैगन ही रख देते, या फिर प्यार की ताकत ही दिखाते रहते। तो वैसे ही हुआ कि बेच कुछ और रहे हैं और माल अंदर वो है कि नहीं, इसे दर्शकों को खरीदने के बाद ही पता चलेगा। कहीं भी अस्त्रों की ताकत या फिर अस्त्रों के बारे में कुछ भी ज़्यादा बताया नहीं गया है। सबको सब कुछ बस यूं ही मिल गया। उसको ये क्यों मिला, कहाँ से मिला, इनको क्यों मिला, कैसे मिला, इन सवालों का कोई जवाब फिल्म में नहीं है।
इस प्रकार से अगर हम देखते हैं कि फिल्म के में अध्यात्म और हिंदू धर्म को लेकर कुछ भी नहीं है, हालांकि प्रेम को दिखाने की भरपूर कोशिश की गई है, जो कि फिल्म को रूमी वाले विषय से जोड़ती और इस फिल्म का पहला सब्जेक्ट भी था। इस प्रकार से कहीं ना कहीं दर्शकों को अंदाज हो ही गया था कि ब्रह्मास्त्र एक हिंदू धर्म से जुड़ी हुई मूवी नहीं, बल्कि इसे सिर्फ हिंदू धर्म से जोड़कर बेचा जा रहा है और दर्शकों को बेवकूफ़ बनाया जा रहा है। और इसीलिए पब्लिक कह रही है कि भाई इस बार तुम्हारे झूठ पे से पर्दा उड़ गया है। आपको क्या लगता है कि ये एक प्रेम कहानी है या वाकई में एक सुपरनैचुरल इवेंट के ऊपर बनी हुई कहानी? क्योंकि देखिए ब्रह्मास्त्रों के बारे में बैकग्राउंड में तो वाकई में कुछ नहीं बताया गया है, बस यूं ही सबको सब कुछ मिल जाता है ऐसा दिखाया गया है। अब बताइए आपका इस बारे में क्या कहना है। मेरे इस वीडियो में इतना ही। जय हिंद, जय भारत।